हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल SA MEANS SUCCESS में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इम्पोर्टेंट करंट अफेयर जो लास्ट मंथ पे बेस्ड हैं, और जो ये करंट अफेयर हैं ये इम्पोर्टेंट इवेंट हैं और ये हमारी परीक्षाओं से संबंधित रह सकते हैं। तो एक बार इन क्वेश्चनों को आप देख लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं जो क्वेश्चंस हैं उनकी। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल में ही आईसीसी द्वारा ICC men's ODI cricketer of the decade का अवार्ड किसे दिया गया है? देखिए, आईसीसी ने अपने अवार्ड्स जो घोषित किए हैं और डेकेड मीन 10 वर्षों में जो सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर रहे हैं, किस फॉर्मेट में? ओडीआई फॉर्मेट में। भाई ओडीआई फॉर्मेट का मीन्स है ओडीआई जो मैचेज होते हैं ना वो 50 आवर्स के होते हैं, जैसे टी ट्वेंटी होता है ना ट्वेंटी ट्वेंटी आवर का। तो उसके लिए जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी है वो किसे चुना गया है? तो ऑप्शन ए है महेंद्र सिंह धोनी, बी है रोहित शर्मा, सी है विराट कोहली और डी है युवराज सिंह। तो ये अवार्ड गया अभी विराट कोहली को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा first indigenously developed vaccine against pneumonia को लॉन्च किया गया है और इसका नाम क्या है? तो ऑप्शन ए है न्यूमोसिल, ऑप्शन बी है न्यूमोड्रिल, ऑप्शन, अ, सी है हमारा, अ, न्यूमोसैन, ऑप्शन डी है न्यूमोनैन। देखिए जो डॉक्टर हर्षवर्धन है आपको याद रखना है, ये अभी वर्तमान में क्या है भाई? डॉक्टर हर्षवर्धन वर्तमान में हमारे क्या हैं? स्वास्थ्य मंत्री हैं। केंद्र में क्या है? स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्रालय इनके पास है। तो हमारे क्या है भाई? हेल्थ मिनिस्टर हैं। ये बात आपको याद रखनी है, केंद्र के, हरियाणा के नहीं। देखिए, और जो अभी जो वैक्सीन जो लॉन्च की गई थी इनके द्वारा, उसका नाम क्या है भाई? न्यूमोसिल। तो ये फर्स्ट इंडिजेनसली डेवलप है, भारत में निर्मित है, ये बात आपको याद रखनी है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हाल ही में नरेंद्र सिंह कपानी प-, पोस्ट थॉमस पद्म विभूषण अवार्ड मिला है, ये कौन से देश के नागरिक हैं? देखिए ये एक जाने माने साइंटिस्ट हैं फिजिक्स के, और पोस्ट थॉमस का मतलब होता है भी मरने के बाद, मरण, मरण उपरांत, ठीक है भाई, मरण उपरांत, मरणोपरांत। तो इन्हें ये मर चुके हैं फिलहाल, ये अभी जीवित नहीं है। तो इनको मरने के बाद क्या मिला हुआ है अभी? अब इनका नाम किस में आया है? पद्म विभूषण अवार्ड में आया है। और ये कौन से देश से संबंध रखते हैं भाई? तो ऑप्शन ए है इंग्लैंड, बी है यूएसए, सी है जापान, डी है ब्राजील। देखिए इनका संबंध किससे है भाई? यूएसए से है। वास्तविक में ये बेटा भारतीय जो मूल है ना, भारतीय मूल के थे, ये पंजाब से बिलोंग करते थे, परंतु अभी जो थे ये वहाँ पर इनके पास सिटीजनशिप किसकी थी? यूएसए की थी। तो अभी ये कहाँ पे माने जा रहे हैं भाई? यूएसए में माने जा रहे हैं। आपको पता है पद्म विभूषण में दो विदेशी जो पर्सन है उनको अवार्ड मिला था, एक जापान के जो पीएम रह चुके थे उनको, और एक अभी किनको मिला है?
नरेंद्र सिंह कपानी को। तो आपको बताना है, हमने पिछली वीडियो में किया था, वो दूसरे पर्सन कौन से हैं जिनको अवार्ड मिला है पद्म विभूषण और वो विदेशी हैं, भारत के नहीं है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, fifty first edition of International Film Festival of India कहाँ हुआ है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है दिल्ली, बी है पेरिस, सी है गोवा और डी है चंडीगढ़। तो ये कहाँ पे संपन्न हुआ था भाई? काफ़ी न्यूज ये रही थी, ये संपन्न हुआ था भाई गोवा के अंदर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है? देखिए जो नीति आयोग है इसके जो वाइस चेयरमैन है आपको वो बताना है, श्री नरेंद्र मोदी, अमिताभ कांत, राजीव कुमार, हर्षवर्धन। देखिए नीति आयोग एक ऐसा संस्थान है इंडिया में जो जितनी भी हमारी योजनाएं होती हैं उनको देखता है, जो योजनाएं सरकार बनाती हैं। पहले ये काम प्लानिंग कमीशन करता था और प्लानिंग कमीशन को बदलकर क्या बना दिया गया है, नीति आयोग बना दिया गया है। तो इसके जो वाइस चेयरमैन है भाई वो कौन है, राजीव कुमार है। अगर इसके सीईओ की बात की जाए, ठीक है, तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, अभिकांत हैं, एमडी भी इनको ही बोलते हैं। और अगर बात की जाए जो चेयरमैन है, मेन चेयरमैन है वो कौन है, श्री नरेंद्र मोदी। मुखिया कौन है, श्री नरेंद्र मोदी भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव इन, में Indian personality of the year award किसे दिया गया है? तो ऑप्शन ए है विश्वजीत चटर्जी, बी है अमिताभ बच्चन, सी है अनिल कुमार, डी है मनोज कुमार। तो ये दिया गया था भाई विश्वजीत चटर्जी को ये अवार्ड दिया गया है। तो आप विश्वजीत चटर्जी ऑप्शन ए भाई। हाल ही में एरो इंडिया 2021 बेंगलुरु में संपन्न हुआ, ये इसका कौन सा संस्करण था? देखिए भारतीय वायुसेना ने अपना दमखम दिखाया था एरो इंडिया शो में, और ये कहाँ पर हुआ था, बेंगलुरु में संपन्न हुआ है। ये कौन सा संस्करण था आपको ये बताना है अभी, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां या चौदहवां। तो ये कौन सा संस्करण था भाई, ये तेरहवां संस्करण था, आपको याद रखना है ये कौन सा था, तेरहवां संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी, हर वर्ष दो फरवरी को वेटलैंड्स डे मनाया जाता है, तो हाल ही में भारत में एक और नई रामसर साइट बनी है, तो भारत में कुल कितनी रामसर साइट हैं आपको ये बताना है। तो हमारा पहला ऑप्शन है वो है हमारा बयालीस, दूसरा है हमारा चालीस, तीसरा है अड़तीस और चौथा है छत्तीस। देखिए अभी जो भारत में कुल जो रामसर साइट है, वेटलैंड साइट है बेटा, वो कितनी हो गई है, वो हमारी बयालीस हो चुकी हैं, उनकी संख्या कितनी है, बयालीस है। देखिए जो रामसर सम्मेलन है ना, रामसर जो सम्मेलन है, इसी से रामसर साइट बना है। रामसर एक जगह है ईरान में जहां पर वेटलैंड को सुरक्षित रखने के लिए सम्मेलन हुआ था, तो वहीं से इसका नाम आ जाता है रामसर कन्वेंशन और वहीं से रामसर साइट बनता है। देखिए वेटलैंड वो क्षेत्र होता है जहां पर पानी और थल दोनों एक साथ उपस्थित होते हैं। तो ये जो लैंड होते हैं ये पक्षियों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको संरक्षण देने के लिए ये वेटलैंड बनाए जाते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान की संसद का नाम है। ऑप्शन ए है डायट, बी है बुंदेश ताग, सी है फेडरल असेंबली और डी है नेशनल पीपल ऑफ कांग्रेस। तो इसका राइट आंसर है डायट। डायट किसका सांसद है भाई? जापान का। ये बात आपको याद रखनी है। इंडिया का पार्लियामेंट हम बोलते हैं लोकसभा राज्यसभा, उसमें दो सदन होते हैं। और ऐसे ही कांग्रेस किसका होता है? कांग्रेस हमारा होता है यूएसए का बेटा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, किस घटना के पश्चात गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? काकोरी रेल डकैती, चोरा चोरी की घटना, भगत सिंह द्वारा असेंबली में बम फेंकना या जलियांवाला बाग हत्याकांड। आप सभी को पता है कि वर्ष 1920 और 1922 तक ये आंदोलन हमारा चला था, असहयोग आंदोलन। और चोरा चोरी की जो घटना हुई थी जिसमें एक पुलिस थाने में आग लगा दी गई थी, उसके बाद गांधी जी ने ये आंदोलन वापस ले लिया था। देखिए ये क्वेश्चन डालने का कारण ये है कि ये हाल ही में न्यूज़ में था। ये घटना कब हुई थी? ये 4 फरवरी को हुई थी भाई, 4 फरवरी 1922 को हुई थी ये घटना। तो इसी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन बन सकता था, इसलिए इसको डाला हुआ है। तो आपको याद रखना भी, चोरा चोरी की घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जहाज़ों का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? देखिए जहाज़ों का कब्रिस्तान का मतलब है जहां पर जहाज़ों को डिसमेंटल किया जाता है, जो जहाज़ पुराने हो जाते हैं, जो ज़्यादा वर्किंग में अब नहीं रह सकते, उनको तोड़कर अलग से उनका जो पार्ट होता है उसको यूज में लाया जाता है। तो ये कहाँ पर है आपको बताना है। अलंग गुजरात, पोरबंदर गुजरात, कोलकाता वेस्ट बंगाल और मुंबई महाराष्ट्र। तो भाई ये कहाँ पर है बेटा? ये अलंग गुजरात में है। ये खंबात की खाड़ी में मिलता है अलंग जो क्षेत्र है, और यहीं पर बड़े-बड़े जहाज़ों को क्या किया जाता है, तोड़कर उनका लोहा पिघलाकर उनसे दोबारा से जहाज़ बनाया जाता है। तो डिसमेंटल वहाँ पर किया जाता है। वर्तमान में डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा के कौन हैं? ऑप्शन ए है पीजे कुरियन, बी है हरवंश नारायण सिंह, सी है ओम बिरला और डी है वेंकैया नायडू। तो वर्तमान में जो डिप्टी चेयरमैन है राज्यसभा के वो कौन है भाई? हरवंश नारायण सिंह भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी की बाएं हाथ की सहायक नदी कौन सी है? देखिए आप सभी को पता है उत्तराखंड में अभी ग्लेशियर फटने की वजह से नदियों में काफ़ी पानी भर आया था, तो जो गंगा की सहायक नदियां हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनती हैं। तो उसमें से क्वेश्चन बना है कि आपको बताना है कि जो बाएं हाथ की जो सहायक नदी है वो कौन सी है। ऑप्शन ए है आपके पास यमुना, बी है सोन, सी है दामोदर और डी है गोमती। तो इसका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है भाई गोमती। गोमती कौन सी है? बाएं हाथ की सहायक नदी है भाई गंगा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में Punjab and Haryana high court के मुख्य न्यायाधीश कौन है? अरविंद बोबड़े, रविशंकर झा, बलदेव महाजन, मनोज यादव। देखिए जो अगर हरियाणा हाई कोर्ट की बात करते हैं तो अभी वर्तमान में जो है वो कौन है? रविशंकर झा हैं। अरविंद बोबड़े वो किसके हैं? सुप्रीम कोर्ट के हैं भाई। अंडमान और निकोबार किस चैनल से अलग होता है? देखिए जो हमारे यूटी है उनमें एक अंडमान निकोबार भी है और ये यूटी जो का जो सेपरेशन है अंडमान और निकोबार का जो द्वीप है अलग अलग, वो कौन से चैनल से होते हैं आपको वो बताना है। तो nine degree channel, eight degree channel, ten degree और ट्वेल्व डिग्री। तो ये किसके थ्रू होते हैं अभी? टेन डिग्री चैनल के थ्रू होते हैं। आज की जो हमारी क्लास में उसमें इतने ही क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। जल्दी एक क्लास और इसकी अपलोड कर देंगे जिसमें अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। आप लोग इस वीडियो को देखिए, अगर वीडियो में कोई डाउट हो तो हमें कमेंट जरूर कीजिए। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।